हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। IRFC के लिए यहाँ पे इनका जो जून मंथ का म्यूचुअल फंड का डेटा है वो निकल के आया है। मैंने कुछ ही दिनों पहले आपको यहाँ पे मई के मंथ का डेटा शेयर किया था, तो बहुत सारे लोगों का कमेंट आया था कि सर जून का डेटा भी अगर आ जाए तो आप वो शेयर करना, तो वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। साथ के साथ कुछ मेजर इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल के आई हैं, वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जैसे कि आपको पता ही है कि क्वार्टर वन का जो सिलसिला है अब धीरे धीरे करके स्टार्ट हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या कुछ चीज़ें रहने वाली हैं IRFC में भी, वो भी हम यहाँ पे पता लगाने का ट्राई करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए सो that आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे आज के दिन के प्राइस के बारे में। बत्तीस रुपये नब्बे पैसे पर आज के दिन की क्लोजिंग IRFC की देखने को मिली है। करीबन पॉइंट वन फाइव परसेंट का नेगेटिव मूवमेंट आपको यहाँ पे देखने को मिला है। तैंतीस रुपये दस पैसे तक इसका हाई गया था, यानी कि कोई बहुत बड़ा वेरिएशन आज के दिन आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिला। इससे हमें पता चलता है कि आज के दिन शायद वॉल्यूम वगैरह भी कोई बहुत ज़्यादा खास तो नहीं आया होगा, वो हम आगे अभी यहाँ पे देखेंगे। लेकिन चीज़ें हमें ये पता चलती हैं कि आज के दिन कोई बहुत बड़ा मोमेंटम नहीं बना है। एक चीज़ ओवरऑल स्टॉक मार्केट से जो रिलेटेड है वो मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। सबसे अच्छी बात जो जुलाई के मंथ में हो रही है वो ये है कि अभी तक जितने भी दिन हुए हैं उन सब दिनों में एफ I eyes ने खरीदारी करी है और ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन माना जा रहा है ओवरऑल इंडियन स्टॉक मार्केट के लिए। आप यहाँ पे डेट वाइज भी देख पा रहे होगे। लेकिन आपको पता ही है कि जब यहाँ पे एफ I Is buying करते हैं तो डी I S बिकवाली करते हैं। तो सेम सिनेरियो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जब जब यहाँ पे एफ I Is की तरफ से बाइंग हुई है तब यहाँ पे डी I Is जो है वो बिकवाली कर रहे हैं, लेकिन दस जुलाई को दोनों ही तरफ से बाइंग जो है वो देखने को मिल रही है। तो ये डेटा मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है, हो सकता है आपके काफ़ी ज़्यादा हेल्प करे अगर आपको स्टडी वगैरह भी कर रहे हो या फिर आपको कुछ नॉलेज के पर्पज़ से भी देखना हो तो। फिर जैसे कि मैंने आपको बताया था कि वॉल्यूम शायद आज उतना ज़्यादा नहीं होगा और वही सेम सिनेरियो है कि आज केवल दो करोड़ का वॉल्यूम है। कल भी केवल दो करोड़ का ही वॉल्यूम था। एवरेज एक हफ्ते का तीन करोड़ का है और एक महीने का दो करोड़ का ही है, यानी कि एक एवरेज वॉल्यूम के साथ कामकाज आपको यहाँ पे होते हुए नजर आ रहा है IRFC के शेयर में, जिससे अगर आप देखोगे जब तक एक बड़ा वॉल्यूम नहीं आएगा, ये खरीदारी नहीं होगी या फिर कोई एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं आएगी, तब तक कोई बहुत बड़ा मूवमेंट तो हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, एक डेढ़ परसेंट का अपसाइड तो हम लोग यहाँ से ईजिली एक्सपेक्ट करके चल ही सकते हैं। ये बात हो गई आज के दिन का सिनेरियो जो रहा है IRFC में। अब मैं आपको डायरेक्टली जो जून का डेटा निकल के आया है वो दिखा देता हूँ।
सबसे पहले आप यहाँ पे देखो, स्टार्टिंग के जो चार फंड हैं जिसमें तीन आपको एचडीएफसी के नज़र आते हैं और एक पराग पारिख का नज़र आता है, इन्होंने कोई भी चेंजेस नहीं करे, यानी कि जो होल्डिंग मई के मंथ में थी सेम जून में भी रखी है, इन्होंने कोई भी खरीदारी और बिकवाली नहीं करी है। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से भी अगर आप तीनों फंड में देखो तो सेम जो होल्डिंग है वो रखी गई है, उसमें भी कोई चेंज नहीं किया। लेकिन एचडीएफसी ने अपने हाइब्रिड डेट फंड में 20% की बिकवाली करी है। ये एक बहुत बड़ी यहाँ पे आपको जो डिक्रीमेंट है वो देखने को मिल रही है। साथ के साथ निप्पॉन इंडिया ने में अपने मिड कैप फंड में और मोतीलाल ओसवाल ने अपने इंडेक्स फंड में एक एक डेढ़ डेढ़ या साढ़े तीन चार परसेंट तक की जो है वो मोमेंटम दिखाया अपसाइड में, यानी कि बहुत बड़ी तो कोई खरीदारी खास है नहीं। फिर अगर आप यहाँ पे देखोगे तो निप्पॉन ने फिर ऐसे ही पॉइंट एट थ्री से होल्डिंग्स बढ़ाई है, मोतीलाल ओसवाल ने तीन परसेंट से, लेकिन टाटा मिड कैप ने उन्नीस परसेंट से होल्डिंग्स बढ़ा दी है और मिराई एसेट ने करीबन साढ़े अट्ठारह परसेंट से अपनी होल्डिंग्स बढ़ाई है, यानी कि ये यहाँ पे इन दोनों फंड के थ्रू खरीदारी काफ़ी ज़्यादा हुई है। फिर अगर आप यहाँ पे देखते हो तो आ, सारे ही फंड्स जो आप देख पा रहे होगे पाँच में से चार उनमें नॉर्मल सिनेरियो रहा है, या तो कोई चेंज नहीं हुआ है या फिर एक परसेंट डेढ़ परसेंट कर रहा है। लेकिन ICICI Prudential Nifty mid cap one fifty index fund ने साढ़े आठ परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है, यानी कि आईसीआईसीआई ने एक खरीदारी करी है अपने एक फंड के थ्रू। फिर एचडीएफसी ने बत्तीस परसेंट से अपने इंडेक्स फंड में इंक्रीमेंट करा है, जो कि आपको सीधा सीधा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने अपने S and P B S E fund में भी साढ़े छः परसेंट से अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा दिया है। यानी कि एक चीज़ तो साफ साफ नज़र आ रही है कि एचडीएफसी और आईसीआईसीआई ने तो ख़रीदारी करी है, बाकी की जो एएमसीज है उन्होंने कोई ख़ास ख़रीदारी नहीं करी। आप यहाँ पे एचडीएफसी के दोनों फंड देख भी पा रहे होगे, एक में साढ़े आठ परसेंट तो एक में तीस परसेंट के आसपास की इंक्रीमेंट है। ठीक है, तो अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कोई बहुत खास चेंजेस नहीं है। अगर हम एचडीएफसी और आईसीआईसीआई को छोड़ दें, इन दोनों ने तो खरीदारी करी है, बाकी कोई बहुत बड़े चेंजेस नहीं है, एक एक डेढ़ डेढ़ परसेंट के आसपास के हैं। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कि अगर आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए बाय करते हो, यानी कि अगर आप IRFC को लॉन्ग टर्म के लिए बाय करते हो तो टारगेट कहाँ तक जा सकता है। ये एक रिपोर्ट के थ्रू आपको पता चलेगा कि जो IRFC का प्राइस है, यहाँ से अगर आप एक साल का विज़न लेके चलते हो तो चालीस रुपये से लेके पैंतालीस रुपये तक ईजिली जा सकता है। ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा चांसेस नज़र आ भी रहे हैं। एक बार इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ जाएं और अगर अच्छे आ गए तो डेफिनेटली शेयर में मोमेंटम जरूर बन जाएगा और बहुत ही ईजिली चालीस रुपये के टारगेट तो मेरे ख्याल से अचीव हो जाएंगे। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कंजर्वेटिव वे में और सेफर साइड को लेके हुए ये चालीस रुपये से लेके पैंतालीस रुपये तक का जो टारगेट है वो दिया है। और इन्होंने ये भी बोला है कि बाय एट डिप का फॉर्मूला आप अप्लाई कर सकते हो और अपने जो पोर्टफोलियो है उसमें लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हो।
अब यहाँ से अगर हम बात करें जैसे कि क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आने वाले हैं, तो एक्सपेक्टेशन हमेशा होती है कि जो IRFC है वो कोई ना कोई कॉर्पोरेट एक्शन दिखाए। देखो बोनस के चांसेस आपको चाहे कोई कुछ कितना भी बोलता रहे, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो बोनस तो नहीं मिलने वाला, क्योंकि शेयर का प्राइस अभी उतना नहीं है। इवन दो बोनस के बाद फेस वैल्यू पे कोई चेंज नहीं आता, लेकिन अगर आप देखोगे तो शेयर के प्राइस पे काफ़ी हद तक चेंज आ जाता है। तो यहाँ पे डिविडेंड के चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि डिविडेंड कंपनी देते हुए भी आती है, साल में दो बार ही देती है। आप यहाँ पे देखो 2022 में भी आपको दो बारी डिविडेंड मिला है, एक तिरसठ पैसे का और अस्सी पैसे का। दो हज़ार इक्कीस में भी दो बारी डिविडेंड मिला है, एक रुपये पाँच पैसे का और सत्तर पैसे का। यानी कि इसी रेंज के आसपास, यानी कि एक रुपये के आसपास का आप डिविडेंड एक्सपेक्ट करके चल सकते हो कि कंपनी यहाँ पे आपको डिविडेंड दे दे। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो ओवरऑल जो चीज़ें हैं जो रेलवे सेक्टर में होती नज़र आ रही हैं वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है, जिससे माहौल अगर आप देखोगे इस पूरे सेक्टर का जब जितने भी स्टॉक्स हैं उनका भी पॉजिटिव ही बना हुआ है। जैसे सत्तर रुपये वाला स्टॉक एक सौ बीस पर ट्रेड कर रहा है, R B N L, IRCON भी अच्छे खासे रिटर्न्स दिखा चुका है, IRFC में भी मोमेंटम जो नहीं आता था वो बनना स्टार्ट हो चुका है। तो ऐसे ही अगर हम यहाँ पे नेशनल रेलवे प्लान के अकॉर्डिंग देखें तो जो विज़न 2024 है उसका विज़न है कि ओवरऑल यहाँ पे जो चीज़ें हैं उनको 100% इलेक्ट्रिफिकेशन में कन्वर्ट कर दिया जाए और मल्टी ट्रैकिंग रहे कंजेस्टेड रूट की, और जो अपनी दिल्ली हावड़ा है और दिल्ली मुंबई ट्रेन है उनकी जो हाई स्पीड है वो 160 तक अपग्रेड की जाए। बाकी एक और चीज़ है जो यहाँ पे लॉन्च करी, कवच, जो कि automatic train protection electronic service है, जो अभी यहाँ पे आपको एक्सीडेंट वगैरह देखने को मिले थे, जिससे बहुत ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा जो है वो दिक्कतें हुई थी। तो अब कवच यहाँ पे एक ऐसा ऑटोमेटिक प्रोटेक्शन सिस्टम बनाया गया है जो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पे रेलवेज़ को काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करने वाला है। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है ओवरऑल पैसेंजर्स के लिए। तो मेरे ख्याल से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं रेलवे में। आने वाले टाइम में भी आपको और बड़े चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। तो मैं तो आपको यही बोलूँगा कि रेलवे सेक्टर में कहीं ना कहीं एलोकेशन आप ज़रूर करके रखें अपनी रिसर्च और एनालिसिस करने के बाद, या फिर आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र हो तो उनसे आप ज़रूर डिस्कस कर लें। वीडियो को केवल नॉलेज के पर्पज़ से ही देखें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।